गोरखपुर नियूज से बात करते हुए मुख्य चिकिस्सा अधिकारी डॉक्टर एसके तिवारी ने बताए कि कुरूना संक्रमित के इलाज के इलाज के लिए जिले में लगभग 900 बेट तैयार कर लिए गए हैं जिसमें लेवल 1, लेवल 2 और लेवल 3 के अस्पताल बनाए गये हैं जिसमें टीवी अस्पताल गीडा स्पोर्ट्स कॉलेज सहित अन्य अस्थानों पर भी बेडों की ववस्ता की गई है सीमो ने कहा कि जिले में कुरूना इलाज के लिए समुशित ववस्ता की गई है कोई भी व्यक्ति अगर पीडित है तो अपना इलाज करा सकता है इस संबंध में गुरकून नियूस से बात करते हैं वे मुख के चिकिस साधिकारी डॉक्टर एसके तिवारी ने कहा देखें लावल बन का कोविड हॉस्पिटल जो हमारा चरिगमा है 30 बेड़ और उससे अटैजड फेसिलिटीज हमारी 200 बेड रेलवे हॉस्पिटल और 200 बेड़ अब हमने एक्स्टेंड कर लिया है 200 बेड का हमारा रापती नगर में स्पोर्ट्स कॉलेज तो साड़े 400 बेड यह एक्स्ट्रा हो गया है और हमने आटैजड फेसिलिटी के रूप में या कोविड केर सेंटर के रूप में 500 बेड का और शाशन ने हमको टार्गेट दिया था वो भी हमने तयार कर लिया है जिस तो इस तरह से वह भी हमारा 504 बेड के करीब तयार हो गया है कुल मिला के हमारे गुर्यखपुर में करीब 900 बेड की हमने तयारी कर रखी है जिसमें कुछ के कोविड केर सेंटर सेंटर जहां कि कोई सिम्टम नहीं होता यह सिम्टमाटिक को हम रखते हैं यहां माइल्ड सिम्टम हम डील कर लेते हैं और L2 और L3 दोनों हमारा BRD है BRD Medical College जब कोई ज्यादा सेरेस होता है या रेस्परेटरी डिस्ट्रेस होता है हम मैनेज नहीं कर पाते तो हम उसको BRD Medical College भेज देते हैं तो इस तरह से हमारे 900 बेट की तैयारी हो चुके